Hello, welcome back to my channel. आज आ गई हूँ एक और DIY आपके साथ शेयर करने, जो कि है लेके एक प्लास्टिक बैग को, जो आ, राइस बैग या आटा बैग होते हैं ना, उसी का यूज़ करके एक छोटा सा ऑर्गेनाइज़र बनाने वाली हूँ। और उसके साथ ही मैं यूज़ करूँगी ये अपने पुराने बेकार कपड़ों के पीसेस मैंने जो काट के रखे थे, इन्हीं का यूज़ करके मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था जो कि मैंने अपलोड कर दिया है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस तरीके से ना मैंने पीसेस को कट करके रख लिया है और इससे ही बहुत सारी चीज़ें मैंने पहले बनाई भी हैं और बना भी रही हूँ, और आज भी इसी से ही ये ऑर्गेनाइज़र रेडी करूँगी। और आप भी इस तरीके से अपने पुराने कपड़ों का यूज़ करके इनका यूज़ कर सकते हैं। और इस सबसे पहले मैंने ना ये जो बैग है इसको इस तरीके से कट कर लिया। ये एक्चुअली पाँच किलो का बैग था, राइस बैग था। तो आप दस किलो का बैग लीजिए जिससे कि खुला सा अच्छा सा खुला खुला बड़ा बने। तो मुझे ये जिस पर्पस के लिए चाहिए था वो मुझे छोटा ही चाहिए था, इसलिए मैं इस पाँच किलो के बैग की बैग का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरीके से मैंने कट कर लिया है इसको। तो उसके बाद ये जो पीसेस है ना इनको ले लिया है और इनको इस तरीके से ना जॉइंट करके ऐसे अलग अलग कलर के जॉइंट करके इनको एक अच्छा फैब्रिक बड़ा बना लूँगी। तो ये ना साढ़े छः इंच इसकी लंबाई है और साढ़े पाँच या पाँच इंच की इसकी चौड़ाई है। कोई भी लंबाई चौड़ाई आप ले सकते हैं इसमें, बस एक बराबर की होनी चाहिए। तो मतलब सभी की एक बराबर होनी चाहिए। तो आप कितनी भी लंबाई या कितनी भी चौड़ाई में फैब्रिक ले सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये थोड़ा सा ट्रायंगल में बन जाता है तो आप स्क्वायर में भी इसको कट कर सकते हैं। तो सभी पीसेस को इस तरीके से आपस में जोड़ लेना है और जितना बड़ा हमको ये फैब्रिक चाहिए उतना फैब्रिक मैं इसको मतलब एक बड़ा फैब्रिक इससे मैं रेडी कर लूँगी। तो देखो इसे दो दो पहले जॉइंट किए, फिर इसके साथ ऐसे जॉइंट करके मतलब चार पांच जितने भी जॉइंट होते हैं ना उसको ऐसे जॉइंट कर लेना है। तो इस इस तरीके से ना बहुत ही अच्छा बहुत ही बड़ा फैब्रिक बन जाता है। इसी को मैंने यूज़ करके एक डाइनिंग मैट बनाया था जो कि आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, बहुत ही सुंदर बना। या फिर आप इसकी ना बेडशीट भी रेडी कर सकते हो। तो मैं बेडशीट का वीडियो भी जल्दी ही बनाऊंगी इन टुकड़ों से यूज़ करके इनको। तो देखो अभी देखो ऐसे मैंने पहले इनको एक एक पीसेस को स्टिच किया। अब जैसे ये बड़े पीस बन गए हैं, अब इन पीसेस को ऐसे आपस में जॉइंट कर देना है। तो इसी तरीके से इसी मैं मतलब इसी प्रोसेस को लेते हुए ना आप कितना भी बड़ा इसका फैब्रिक रेडी कर सकते हैं। तो तो इस तरीके से इनको जॉइंट करते जाना। अब जैसे जैसे ये दो दो जॉइंट हो गए हैं, अभी इसी को ही लेके हम सभी को जॉइंट कर देंगे, एक बड़ा फैब्रिक इसका रेडी कर लेंगे। देखो अब जैसे ये दो हो गया, देखो कितना सुंदर लग रहा है अलग अलग कलर के ये। तो ये सब जो है ना, जो पुराने कपड़े जैसे मैं सिलाई भी करती हूँ उसके ये जो टुकड़े होते हैं ना, बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं और फेंकने वाले होते हैं, नए कपड़ों के होते हैं जो सिलाई करते हैं, उन्हीं का ये, उन्हीं को ही मैंने यूज़ किया है। और इसमें से कुछ मेरे पुराने कपड़े हैं उनको यूज़ किया है। तो ना अब इसको देखो इतना बड़ा ये रेडी हो गया। एक्चुअली मैंने थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा रेडी कर लिया था इसको। कोई नहीं, मैं इसको कट करके रख लूँगी, किसी और चीज़ में इसको यूज़ करूँगी। तो ना ये इसके ऊपर प्रेस घुमा रही हूँ क्योंकि ये जो सिलाइयाँ हैं ना, ताकि अच्छे से फिनिशिंग आए और अच्छे से ये बैठ जाए। तो देखो ये जो बैग है ये तो इतना सही है और बाकी का जो एक्स्ट्रा पीस है ना फैब्रिक का वो मैं कट कर दूँगी। इसको किसी और पर्पस के लिए फिर मैं यूज़ करूँगी। तो बनाते बनाते मुझे idea ही नहीं रहा कि <laughs> इतना बनाना है, बस बनाने बैठ गई तो सिलाइयाँ लगाती रही इसको। तो इस तरीके से ये हो गया था, बड़ा बन गया था थोड़ा। तो देखो ये ऐसे हो गया है। अब देखो इसके ऊपर लगेगी ये वाली शीट, और शीट भी आप मतलब जितनी आपकी शीट है ना उस हिसाब से ही आपको फैब्रिक लेना है। तो अब इसके अंदर ये लाइनिंग के लिए ये वाला मैं फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ। ये भी मेरा एक कुर्ती का फैब्रिक था और उसी का ही यूज़ कर रही हूँ। तो इसको ना ऐसे पिन से सेट कर रही हूँ ताकि ये इसके ऊपर ना हम चारों ओर सिलाई लगा के इसको तीनों पीसेस को हम मतलब कि सिलाई लगा लेंगे और अच्छे से इनको सेट कर लेंगे। इससे पहले पिन लगा लेनी है ताकि अच्छे से सिलाई लगाने को आसानी हो और बाकी का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा वो हम कट कर देंगे। तो देखो इस तरीके से कर लिया। अब इसको सिलाई लगा के मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखो मैंने सिलाई भी लगा ली और जो भी जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था इधर उधर सब मैंने कट कर दिया और इस तरीके से ये पीस बन के रेडी हो गया है। अब ये जो हमने पिन लगाई थी ना इसके ऊपर ये निकाल देनी है और ये एक अच्छा फैब्रिक बन के रेडी हो गया है। अब इसको ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद आप चाहे इसको ये साइड से लंबाई से यूज़ कर लें, चाहे इसको चौड़ाई से यूज़ कर लें, जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। तो अब मैं लंबाई ये वाली साइड से यूज़ करूँगी। देखो ये साइड बंद हो गई क्योंकि लंबाई में मैंने इसको डबल फोल्ड कर लिया ना, तो ये बंद हो गई और यहाँ पे मैंने इसको सिलाई लगा ली। एक साइड से तो फोल्ड था, दूसरी साइड से इसको सिलाई लगा दी। अब यहाँ से ना मैं दो दो इंच का यहाँ पे स्क्वायर एक मार्क लगाऊंगी, इस तरीके से स्क्वायर मार्क लगाऊंगी।
दो इंच का नीचे की ओर, दो इंच का ऊपर की ओर मतलब दोनों साइड से ऐसे दो दो इंच का। ठीक है, अब इसको कर लेंगे कट। तो ये ना कट करने से पहले मुझे नीचे जो सिलाई थी वो लगानी थी तो फिर मैंने कट करने के बाद ही इसकी सिलाई लगाई। तो दिखाती, बताती हूँ आपको कहाँ पे लगानी है। इसको पहले कट कर लेते हैं। आप कट करने से पहले इसको पहले सिलाई लगा लें, उसके बाद ये कट करें, ठीक है। यहाँ पे सिलाई लगानी थी, ये सिलाई लगा ली है मैंने अब। और उसके बाद ये जो आ, मैंने कट किए हैं ना, ये मैंने यहाँ पे मार्क लगाया है क्योंकि यहाँ पे सिलाई नहीं है, क्योंकि जब इसको मैं अब इसको ऐसे करूँगी ना तो वो मार्क जो है ये वाली सिलाई से मिल के आएगा। तो इसको ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे इसको कर देंगे और उसके बाद यहाँ पे पिन लगा देते हैं ताकि सिलाई लगानी आसान हो। तो इसके बाद इसके ऊपर हम इस तरीके से इस पर सिलाई लगा देंगे। तो दोनों साइड इसी तरीके से इसको सेट कर लेना है और पिन लगा लेनी है। पिन लगाने से ना सिलाइयाँ लगाना आसान होता है। और देखो जैसे ये तीन पीसेस है ना, प्लास्टिक है और दो फैब्रिक है ऊपर नीचे वाले, तो वो ना फिर इधर उधर ना नहीं जाते हैं और पिन से अच्छे से सेट रहते हैं। और जब सिलाई लगाते हैं तो आराम से लग जाती है और फटाफट लग जाती है, टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो बस इस पर सिलाइयाँ लगा लेनी है इस तरीके से। सिलाई लग गई है और इसके बाद इसको कर लेते हैं सीधा। और बनाना तो ये बहुत आसान है और जल्दी से बन जाता है। अभी जैसे मैंने पीसेस को जॉइंट करके बनाया है, उस उन्हीं पीसेस को अटैच करने में थोड़ा जॉइंट करने में टाइम लगा। तो आप मतलब नॉर्मल जो आपके पास कोई फैब्रिक, कोई कुर्ती, कोई कुछ पड़ा है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब ये जो ऊपर की साइड है ऐसे फोल्ड करके इसको सिलाई लगा लेंगे ताकि ऊपर से अच्छी फिनिशिंग आए। तो ये देखो इस तरीके से ये रेडी हो गया। अब ना यहाँ पे इसके स्ट्रिप्स भी लगा दूँगी, ऊपर हैंडल जो होते हैं हैंडल भी लगा देंगे। देखो कितना अंदर से बना है ये और ऐसे ये बना है। बना तो छोटू सा है लेकिन काफ़ी अच्छा ये बन गया है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। तो मैंने इसको ना ये हैंडल लगा दिए हैं। आप इसको ना अभी इसका कई यूज़ कर सकते हैं, जैसे इसको ग्रोसरी बैग के तौर पे भी इसका यूज़ कर सकते हैं या कोई भी सामान ऑर्गेनाइज़ करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और जो मैंने जिस पर्पज़ के लिए बनाया है ना वो ये है, जो ऐसे ना बैग होते हैं, प्लास्टिक बैग होते हैं ना, जिनका हमें कभी कभार यूज़ करना होता है, तो इसलिए मैं इनको रखती हूँ संभाल के। ये इस तरीके से कुछ ग्रोसरी बैग हैं, तो इनको इस तरीके से ना तय लगा के मैं इसके अंदर रख दूँगी और इसको ना कहीं भी हैंग कर सकते हैं, इसीलिए मैंने हैंडल भी लगा दिए। और अगर ये इस पर्पज़ के लिए नहीं भी यूज़ करना होगा, मुझे कभी ग्रोसरी या कुछ और सामान इसमें डाल के रखना हो तो भी इसके हैंडल काम आएंगे।
तो इस तरीके से ना मैंने इसके लिए ये यूज़ में लिया है। ये सब बैग जो होते हैं इसमें और भी आ जाएँगे, बस मैंने आपको डेमो देने के लिए इतने से बैग डाले हैं। इसमें और भी बहुत सारे बैग भर के मैं अभी इसमें रख दूँगी। तो इस पर्पज़ के लिए मैंने इसको बनाया है, जो कि बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा बना है। देखो कितना सुंदर लग रहा है, अलग अलग कपड़ों से ये कपड़े भी यूज़ में आ गए और देखो कितना सुंदर लग रहा है। और इस आइडिया को यूज़ करना और आप भी इसको बनाना और अपना फीडबैक मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो ये आइडिया तो एक लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.